हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे number_system से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो number_system यानी कि sankhya_padhati. पहला क्वेश्चन है आपका एक प्लस दो प्लस तीन प्लस डैश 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 निन्यानवे तक की संख्या का योग है। इस प्रश्न को करने का ट्रिक क्या है? तो आप निन्यानवे दिया है तो लिखिए निन्यानवे गुणे निन्यानवे के आगे एक संख्या लिख लीजिए सौ, जस्ट इसके जस्ट अगली संख्या, और इसको क्या कीजिए दो से भाग दे दीजिए। दो से काटेंगे ये पचास बार में कट जाएगा, तो पचास बार में कट गया। आगे लिखिए निन्यानवे गुणे पचास, तो निन्यानवे गुणे पचास। अब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, जो आएगा वही आपका आंसर है। तो मल्टीप्लाई कीजिए जीरो पाँच नौ पैंतालीस, पाँच नौ पैंतालीस और चार उनचास, तो चार हजार नौ सौ पचास जो है आपका आंसर है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही है। दोस्तों आपको बताना है दोस्तों कि एक दो तीन प्लस डैश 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 सत्तर तक की संख्या का योग क्या होगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों कि इसका आंसर क्या होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है ना कि 25 प्लस 26 प्लस 27 प्लस डैश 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 एक सौ सात तक की संख्या का योग है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है ना, इस तरह का क्वेश्चन देना तो एक से लेकर के हमको क्या करना है प्लस डैश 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 और प्लस साठ तक की संख्याओं का, 160 तक की संख्याओं का योग निकालना है। इसमें से माइनस किसको करना है दोस्तों, तो एक से लेकर के दो और प्लस चौबीस तक की संख्याओं का योग को इसमें से हमको निकाल देना है। याद रखिएगा इस बात को, ठीक है ना। कितने से शुरू हुआ है तो 25 से शुरू हुआ है, तो 25 के पहले जितनी भी संख्या है उसको हमको माइनस करना है। अब हम जानते हैं 160 है तो हम लिखेंगे 160 गुणे कितना से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसके जस्ट आगे वाली संख्या 161 और इसमें देंगे भाग हम दो से। कोई कंफ्यूजन है जरूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों। अब माइनस इसमें कितना है तो 24 है, 24 अगुणे इसके आगे की संख्या क्या है तो 25 है, अब भाग कितना से देंगे हम दो से, ठीक है। ये आपको प्रोसेस फॉलो करना है। अब इस ट्रिक का यूज करके आप सिंपली निकाल सकते हैं कि इस 25 से लेकर के 160 तक की संख्या का योग कितना है। दो से इसको अगर मैं काटेंगे तो ये आठ बार में कट जाएगा, 80 आ जाएगा, और दो से इसको काटेंगे तो ये 12 बार में कट जाएगा, ठीक है। अब 80 से इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो जीरो आठ इक्यानवे आठ, आठ छक्के अड़तालीस, आठ इक्यानवे आठ चार बारह, अब माइनस इसको मल्टीप्लाई कीजिए बारह पच्चीस साठ, बारह दूनी चौबीस, छः तीस। इसको जब माइनस करेंगे दोस्तों ना तो ये कितना आ जाएगा जीरो आठ पाँच अब बारह, बारह हजार पाँच सौ अस्सी। यानी कि अगर मैं बीच से संख्या शुरू करें और कहीं तक जा करके पूछे कि संख्याओं का योग कितना है तो इस प्रोसेस को फॉलो कीजिए, आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व करके आंसर बता सकते हैं। तो 12,580 शायद इसमें लिखा नहीं गया है, 12,580 गलती से 70 लिखा गया है, तो 12,580 ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही है।
दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है पंद्रह प्लस सोलह प्लस सत्रह प्लस डैश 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 नब्बे का योग है। कमेंट करके बताइएगा सेम ऊपर वाले क्वेश्चन के जैसा लगेगा कि इसका आंसर क्या है। यहाँ पे दोस्तों आपसे कहा गया है कि प्रथम इक्यावन प्रकृत संख्या के वर्गों का योग ज्ञात कीजिए। हम जानते हैं प्रथम प्रकृत संख्या के वर्गों का योग क्या होता है, तो इसके लिए फार्मूला यूज किया जाता है एन, एन प्लस वन और फिर आपको लिखना है two n plus one, two n plus one अब बटा छः। बस इस फार्मूला का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, तो प्रकृत संख्या के वर्गों का योग आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। तो आइए ज्ञात करते हैं। तो एन का वैल्यू है इक्यावन, तो लिखिए इक्यावन गुणे इक्यावन में एक जोड़ दीजिए आ जाएगा बावन, बावन और फिर इक्यावन का दो गुना करेंगे तो एक सौ दो, एक सौ दो में एक जोड़ेंगे तो आपको मिलेगा एक सौ तीन। इसको क्या करना है, छः से भाग दे देना है। छः से काटिए, तीन दूनी छः और ये कट जाएगा तीन एक तीन, तीन सत्ते इक्कीस। इसको काटिए, दो दूनी चार, दो छक्के बारह। तो अब ये आ गया आपका क्या, सत्रह गुणे छब्बीस गुणे एक सौ तीन। थोड़ा ये मल्टीप्लीकेशन ज़्यादा आ गया तो एक सौ तीन का छब्बीस में मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो एक सौ तीन का छब्बीस में मल्टीप्लाई कीजिए। थोड़ा सा कैलकुलेशन तो करना ही पड़ेगा आपको मैथ में। तो छः त्रि अट्ठारह और छः एक छः, दो तिहाई छः और दो एक दो, कितना आ गया ये आठ सात छः दो। अब इसमें सत्रह से मल्टीप्लाई करना है दोस्तों, तो यहीं पे हम कर ले रहे हैं दो छः सात आठ, तो दो छः सात आठ में सत्रह से मल्टीप्लाई, सात अठे छप्पन, सात सत्ते उनचास, चौवन, सात छक्के बयालीस, पाँच सैंतालीस, और सात दूनी चौदह और चार अट्ठारह, इतना आ जाएगा। ये एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम वही नंबर आता है सात छः दो। अब इसको प्लस करेंगे ना तो छः आठ चार बारह, सात सात चौदह, एक पंद्रह, आठ छः चौदह, एक पंद्रह, दो एक तीन एक चार। तो इसको मल्टीप्लाई करने पे कितना आ गया, चार पाँच पाँच दो छः। तो ये आपका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका दोस्तों सही है। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है एकदम सेम ऊपर वाले के जैसा है, लेकिन इसमें इस तरह से दिया है कि एक स्क्वायर प्लस दो स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर प्लस डैश डैश अस्सी स्क्वायर दिया हुआ है। तो सेम वही फार्मूला यूज करेंगे, यानी कि एन, एन प्लस वन और फिर टू एन प्लस वन अब बाई सिक्स, इसका यूज करेंगे। फिर हमको यही फार्मूला यूज करना है। एन का वैल्यू यहाँ पे क्या है, तो कहाँ तक की संख्याओं का योग ज्ञात करना है, तो एक से लेकर के अस्सी तक की संख्याओं का योग ज्ञात करना है। तो अस्सी एन है, यानी कि लास्ट संख्या अस्सी है, एक से शुरू हुआ है तो, तो लिखेंगे अस्सी गुणे इक्यासी और गुणे अस्सी का दो गुना एक सौ साठ और एक एक सौ इकसठ। अब बट्टा कितना है तो छः है, काट दीजिए दो तिहाई छः और दो चालीसम अस्सी, चालीस आ जाएगा। फिर तीन से काटिए, तीन दूनी छः, सात आठ और तीन सत्ते इक्कीस, यानी कि ये कितना आ गया दोस्तों हमारा चालीस गुणे सत्ताईस गुणे एक सौ इकसठ। जानबूझ करके हमने ऐसा क्वेश्चन लिया है जिसमें थोड़ा सा मल्टीप्लाई आपको करना पड़े, क्योंकि मल्टीप्लीकेशन वाला ही क्वेश्चन आता है, सिंपल सिंपल क्वेश्चन तो आपको आएगा नहीं, तो आपको थोड़ा सा मल्टीप्लाई फास्ट करना पड़ेगा। तो मल्टीप्लाई कर लीजिए सत्ताईस से, सत्ताईस का एक सौ इकसठ में सात इक्यानवे सात, सात छक्के बयालीस, सात इक्यानवे सात चार ग्यारह, दो इक्यानवे दो, दो छक्के बारह, दो इक्यानवे दो एक तीन। बस ऐसे जल्दी जल्दी मल्टीप्लाई करना सीखिए। दो दो चार, दो एक तीन और तीन एक चार, इसमें चार से मल्टीप्लाई कीजिए, जीरो है तो जीरो आगे लिख दीजिए और चार से मल्टीप्लाई, चार सत्ते अट्ठाईस, चार चौको सोलह, सत्रह अट्ठारह, चार तीन बारह और एक तेरह, और चार चौको सोलह और एक सत्रह, तो कितना आ गया सत्रह तीन अट्ठासी जीरो, सत्रह तीन अट्ठासी जीरो। देखिए सत्रह तीन अट्ठासी जीरो, ऑप्शन नंबर सी दोस्तों इसका सही है। देखिए दोस्तों इसमें क्वेश्चन को थोड़ा घुमाया गया है, दस स्क्वायर प्लस ग्यारह स्क्वायर प्लस बारह स्क्वायर प्लस पचास स्क्वायर का योगफल पूछ रहा है। तो हम जो देखेंगे ना इसमें क्या करेंगे, एक स्क्वायर से लेकर के एक स्क्वायर प्लस दो square plus dash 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 पचास स्क्वायर तक का योग ज्ञात करेंगे, एक से लेकर के, याद रखिएगा एक से लेकर के। इसमें माइनस कर देंगे क्या हम ना, तो एक से लेकर के एक स्क्वायर प्लस दो स्क्वायर अब प्लस डैश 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 कितना माइनस करना है, तो नौ तक की संख्याओं का योग इसमें से माइनस कर दीजिए, बस इतना ही आपको करना है। देखिए करना क्या है आपको, तो लिखिए पचास, फार्मूला याद ही है, पचास गुणे इक्यावन और गुणे आपको क्या करना है यहाँ पे, तो पचास का दो गुना सौ, एक सौ एक कर लीजिए और बाई आप यहाँ पे सिक्स लिखिए, ठीक है, माइनस, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ सीखिए ताकि आपको एकदम सही से क्वेश्चन लगाना आ जाए। नौ गुणे दस और गुणे नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस, बस ऐसे फार्मूला के बेसिस पे लगाइए, क्वेश्चन एकदम सिंपली आपका लगता चला जाएगा। इसको काटेंगे तो ये पच्चीस बार में कट जाएगा, ठीक है, पच्चीस बार में कट गया। तीन, तीन से दो से काटे हैं, दो तीन छः, तीन से इसको काटेंगे तो ये कितनी बार में कटेगा, तो तीन एक अन्य तीन, चार पाँच, तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है। अब इसको भी काट दीजिए, तीन तिरी के नौ, तीन दूनी छः और दो पच्चे दस, बस इतना आ गया आपका। अब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है, सत्रह से इसको पहले मल्टीप्लाई कीजिए तो पच्चीस गुणे सत्रह इक्यानवे सत्रह और फिर सत्रह इक्यानवे सत्रह माइनस ये कितना आ जाएगा, उन्नीस पच्चे पंचानवे गुणे तीन, उन्नीस पच्चे पंचानवे। अब इसको मल्टीप्लाई कीजिए, पच्चीस से मल्टीप्लाई करने के बजाय क्या है, आप इसको चार से डिवाइड कर दीजिए, दो जीरो बढ़ा करके यहाँ पे चार से डिवाइड कर दीजिए। पच्चीस से मल्टीप्लाई करने के बजाय ना यहाँ पे दो जीरो बढ़ा करके आप ना चार से इसको डिवाइड कर दीजिए। डिवाइड करना इसमें आसान रहेगा चार से, तो ये कितना आ जाएगा, चार चौको सोलह सत्रह, चार दूनी आठ, नौ दस ग्यारह, चार नवा चार आठ चार नवा छत्तीस सैंतीस, चार दूनी आठ और चार पच्चे बीस। अब माइनस इसमें मल्टीप्लाई कर लीजिए, तीन पच्चे पंद्रह एक, तीन नौ सत्ताईस और एक अट्ठाईस, ठीक है, इतना आ गया। अब इसको माइनस कर लीजिए दोस्तों, तो देखिए पाँच में से पाँच माइनस करेंगे आएगा जीरो, बारह में से आठ माइनस करेंगे चार, और फिर आठ में से दो माइनस करेंगे आएगा छः। अब बयालीस को जैसा है वैसा उतार दीजिए, बयालीस हजार छः सौ चालीस, तो बयालीस हजार छः सौ चालीस इसका आंसर होगा, गलती से हमने लिखा नहीं है, तो बयालीस हजार छः सौ चालीस ये आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही है। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, प्रथम तीस प्रकृत संख्या के घनों का योगफल ज्ञात कीजिए। घनों का योगफल ज्ञात करना हो तो आपको याद रखना है n, n plus one by two का होल स्क्वायर, बस इसको याद रखिए, इसके बेसिस पे आप क्वेश्चन को सिंपली सॉल्व कर लेंगे। तीस तक की प्रकृति संख्या है तो लिखिए तीस गुणे इकतीस अबट्टा दो का होल स्क्वायर, यही तो लिखेंगे ना। दो से काट दीजिए इसको तीस को, तो पंद्रह बार में कट जाएगा, तो लिखिए पंद्रह गुणे इकतीस का होल स्क्वायर, यही आएगा। पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस, हाँ इकतीस का स्क्वायर होता है नौ सौ इकसठ। इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, जो आएगा इन चारों में से कोई आंसर होगा। कमेंट करके बताइएगा दोस्तों कि इसको मल्टीप्लाई करने पे कौन सा ऑप्शन नंबर सही है। देखिए दोस्तों सेम ऊपर वाले क्वेश्चन के जैसा ये भी क्वेश्चन है, लेकिन इसमें एक दो तीन से शुरू किया है, दस तक खत्म कर दिया है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सेम फार्मूला वही लगाएंगे, यानी कि दस आ दस प्लस ये इसको ऐसे करिए ना, दस गुणे ग्यारह बट्टा दो का होल स्क्वायर, दो से काट दीजिए पांच बार में, पांच का स्क्वायर कीजिए आएगा कितना पच्चीस, और ग्यारह का स्क्वायर कीजिए आएगा एक सौ इक्कीस, ठीक है एक सौ इक्कीस, ग्यारह ग्राम एक सौ इक्कीस आएगा। अब आपको पच्चीस से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए या दो जीरो बढ़ा करके चार से भाग कर दीजिए, तो आपको जो अच्छा लगे वो कर सकते हैं। हम पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, पच्चीस से करने पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, दो बावन, पाँच, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, तो ये कितना आ गया सत्ताईस पचास। ऑप्शन नंबर गलती से लिखा नहीं गया है तो सत्ताईस पचास, सत्ताईस और पचास इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही कर सकते हैं आप। दोस्तों इस क्वेश्चन में कहा गया है पाँच से शुरू किया गया है, पंद्रह तक की संख्याओं का योगफल पूछ रहा है। आपको कुछ नहीं करना है, पंद्रह है ना तो लिखना है पंद्रह गुणे सोलह बट्टा दो का स्क्वायर, ऐसे कर दीजिए। इसमें से माइनस कर दीजिए क्या ना, तो पाँच के पहले कौन सी संख्या होगी, चार, तो चार गुणे पाँच, एक आगे बढ़ जाइए, अब बट्टा दो का स्क्वायर। बस आपको इसी को सॉल्व करना है दोस्तों। तो दो से काट दीजिए, दो अट्ठे सोलह, अब पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, और एक सौ बीस का स्क्वायर करेंगे तो एक चार चार डबल जीरो आएगा। अब माइनस यहाँ पे देखेंगे तो दो दूनी चार, अब पाँच दूनी दस, दस का स्क्वायर करेंगे तो आपका आएगा सौ। अब इसको माइनस करेंगे दोस्तों ना तो कितना आ जाएगा, चौदह हजार तीन सौ आएगा। तो यही आपका आंसर है, ऑप्शन नंबर ए दोस्तों इसका सही है। तो इस तरह से जब बीच में से संख्या दे दे तो आप इस ट्रिक का यूज करके आप क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, सिंपली सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया ना, प्रथम बारह सम प्रकृत संख्या का योग है। तो प्रथम बारह, बारह संख्या मतलब हो गया आपका सम संख्या दो प्लस चार प्लस छः प्लस छः आठ, ऐसे करके कितनी संख्याएं हैं ये, तो बारह ठो है, ठीक है ना, एक गो दो गो तीन गो ऐसे करके कह रहा है। तो बारह संपर्कित संख्या ऐसे पूछे ना, आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है, बारह गुणे तेरह कर देना है। बारह और उसके आगे वाली संख्या क्या होती है, तेरह, तो बारह गुणे तेरह कर देंगे, आपका आंसर है तेरह दूनी छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस, तीन, तेरह करने तेरह और तीन पंद्रह। तो इस तरह से एक सौ छप्पन आपका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे कहा गया ना पचास तक की सम संख्याओं का योग है। पचास तक की सम संख्याओं का योग मतलब एक प्लस दो प्लस तीन प्लस डैश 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 पचास, ठीक है। पचास तक की सम संख्या का योग पूछ रहा है, तो इसमें सम संख्या कितनी होगी, तो पचास तक में सम संख्या ज्ञात कीजिए कितना होगा, तो सम संख्या जो होगा वो पचास का हम क्या करेंगे, पचास में दो से भाग दे देंगे। तो पचास में हमको क्या करना है, दो से भाग दे देना है। भाग देंगे तो हमारा आएगा पच्चीस, यानी पचास तक में कुल पच्चीस संख्या, सम संख्या कितनी है, पच्चीस है। तो हमको क्या करना है, पच्चीस गुणे छब्बीस कर देना, पच्चीस और पच्चीस के आगे की एक संख्या छब्बीस, और इसको मल्टीप्लाई कर लेना है। मल्टीप्लाई करने से अच्छा है दो जीरो बढ़ा करके भाग दे दीजिए। तो चार जैसे छब्बीस है, छब्बीस में हम क्या करेंगे ना, जब भी पच्चीस से मल्टीप्लाई रहे ना तो आप क्या कीजिए ना, पच्चीस में छब्बीस से मल्टीप्लाई रहे तो छब्बीस के आगे दो जीरो बढ़ाइए और इसको चार से भाग दे दीजिए, बस पच्चीस से मल्टीप्लाई हो गया आपका। चार छः के चौबीस, पच्चीस छब्बीस, चार पच्चीस बीस, जीरो, छः सौ पचास। तो पच्चीस का छब्बीस में मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा छः सौ पचास। तो ऑप्शन नंबर बी जो है दोस्तों इसका सही है। देखिए दोस्तों बारह चौदह सोलह, यानी कि इसमें बारह से शुरू किया गया है, बीस तक गए, कौन सी संख्या होगी, दस तक। तो दस तक में देखेंगे यहाँ बीस तक कितनी संख्याएं आएगी आपकी, तो बीस तक अगर मैं चेक करेंगे हम तो इसमें दस संख्याएं होंगी, क्योंकि हम जानते हैं कि जो इतनी भी संख्या रहती है उसमें हम दो से भाग दे देंगे तो हमको कुल सम संख्या मिल जाएगी।
तो कितनी संख्याएं हैं दो से लेकर के बीस तक में, तो प्रारंभिक दस ठो संख्याएं हैं। अब हम देखेंगे ना तो बारह से पहले कितनी सम संख्याएं हैं जिसको हमको इसमें से माइनस करना है, तो बारह से पहले हमारा दस तक होगा, तो दस को दो से भाग दे देंगे तो दस, दो पचे दस, यानी कि बारह से पहले कौन सी सम संख्या होगी, दस होगी, तो दस में दो से भाग देंगे तो पाँच, यानी पाँच। दस है, दस सम संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए, तो दस गुणे हमको क्या करना है, जस्ट आगे वाला नंबर ग्यारह से मल्टीप्लाई माइनस ये पाँच है तो पाँच में जस्ट इसके आगे वाला नंबर छः से मल्टीप्लाई, ग्यारह दहा में एक सौ अस्सी, सॉरी ग्यारह दहा में एक सौ दस और माइनस पाँच छः के तीस। अब एक सौ दस में से तीस को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, अस्सी आएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही है, अस्सी आंसर होगा।